Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। तो कल शायद क्लास नहीं हुई थी, पर उसके एक दिन पहले मैंने आपको क्या पढ़ाया था वो शायद आपको याद होगा, ठीक है। दिवाली का भूत आपके सर से उतर गया होगा और आज हम एक नए दिन के साथ शुरुआत करते हैं। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा गया था, आप लोगों को कुछ याद है कि सब साफ हो गया? वो तो मैं आपके लिए कहावत बोलती भी हूँ कि बायोलॉजी है बड़ी बेवफा, रात में याद किया सुबेरे सफा, तो वही वाला हाल है। अब एक दिन में कहाँ याद रहता है मैडम। तो एक बार आपको बता देती हूँ कि मैं लास्ट क्लास में पढ़ाया क्या था मैंने आपको, ठीक है। लास्ट क्लास में मैंने आपको osteichthyes के बारे में पढ़ाया था। osteichthyes वो फिशेस होती हैं जिनमें हड्डियां होती हैं। इसके पहले हम लोगों ने कॉन्ड्रिक्थाइस के बारे में पढ़ा था जिसमें स्केलेटन के नाम पर कार्टिलेज है, they don't have bones, पर osteichthyes have well developed bones, okay. इनके में आ, बाकी मैंने फिशेस के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स आपको कॉन्ड्रिक्थाइस के पहले ही पढ़ा दिए हैं, तो वो वाला लेक्चर जाके लगाइए, उसको पढ़कर आइए, ठीक है। रेस्पिरेशन कैसा है, फिश है तो गिल्स होगी। सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होगा, टू चैम्बर्ड हार्ट होगा, ठीक है। एग्स लेइंग होंगी, ओविपेरस होंगी, sometime they are viviparous but it is not true viviparous, अपन ने शार्क में पढ़ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद इनका माउथ, माउथ में जो है आप सेपरेट कर सकते हैं कॉन्ड्रिक्थाइस और osteichthyes फिशेस में। जो कॉन्ड्रिक्थाइस फिशेस फिशेस होती है उनका माउथ वेंट्रल होता है, इट इज लाइक ठीक। जबकि जो हड्डी वाली फिशेस रहती है उनका माउथ कैसा होता है बच्चों, वो एकदम टर्मिनल होता है, आपको बिल्कुल अंत पे दिखाई देता है, ठीक है। उसके बाद अपन देखिए एक एक पॉइंट मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। ये लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था। तो एंडोस्केलेटन किससे बना हुआ है, एंडोस्केलेटन बोन से बना हुआ था। Let me select the highlighter, क्योंकि जब भी हम लोग कोई चीज रिवाइज करते हैं तो हम हाईलाइटर यूज करते हैं, ठीक है। तो ये बोन से बना होता है। एक्सोस्केलेटन में स्केल्स हो सकते हैं, साइक्लॉइड, टिनॉइड, ठीक है। प्लेकॉइड स्केल्स हम लोगों ने कहाँ पे पढ़े थे, हमने पढ़ा था कार्टिलेजिनस फिशेस में, ये भूलेंगे नहीं अपन लोग, ठीक है। उसके बाद रेस्पिरेशन के लिए इनके पास गिल्स होते हैं, पर <coughs> osteichthyes और कॉन्ड्रिक्थाइस इन दोनों में अंतर क्या होता है प्यारे बच्चों, कि जो कॉन्ड्रिक्थाइस होती हैं, जो बिना हड्डी वाली मछली होती है, उनके गिल्स के ऊपर कोई कवर नहीं होता, जबकि हड्डी वाली मछली में गिल के ऊपर कवर होता है, जिसको हम ओपरकुलम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद माउथ टर्मिनल है, चोचीला माउथ है, चोच जैसा ऐसा बाहर आता है, ठीक है। एयर ब्लैडर इनमें प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि जिन मछलियों में एयर ब्लैडर होता है वो पानी के बाहर आ सकती हैं, ठीक है। तो एयर ब्लैडर एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो मछलियों में हवा भरने के काम आता है। तो मछली वू से पानी से बाहर आती है और उसके बाद ये वाला जो हवा भरी हुई है ना एयर ब्लैडर के अंदर, वो अपना यूज करती है, और फिर जैसे ही वो एयर ब्लैडर की हवा खत्म हो जाती है, बेचारी वापस से पानी में आती है, ठीक है। ऐसा नहीं कि उड़ने लग जाएगी कि मैडम एयर ब्लैडर में जब तक हवा भरी रहेगी तब तक हवा में ही रहेगी क्या, नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ग्रेविटी भी कोई चीज होती है भैया। तो ऐसा है कि ऐसे उड़ेगी एयर ब्लैडर में जो है तो पानी एयर ब्लैडर से हवा अपने बॉडी में यूज कर लेगी और फिर उसके बाद वापस से पानी में आ जाएगी। पर अगर हम लोग बात करें कॉन्ड्रिक्थाइस फिशेस की तो वो लोगों के पास एयर ब्लैडर नहीं होता, इसलिए आपको पता है कि वो मछलियां कभी भी, शार्क की बात करोगे ना तो वो मछलियां कभी भी आ, ऐसे नहीं करती कि रुक जाएं, शार्क हमेशा तैरती ही रहती है क्योंकि एयर ब्लैडर है नहीं तो उनके में बेयॉन्सी नहीं होती, वो फ्लोट नहीं कर सकती और फ्लोट नहीं कर सकती तो वो डूब जाती, धम्म से जाके गिर जाएंगी जमीन में, तो वो हमेशा तैरती रहती है। जबकि तुम किसी फ्रेश वाटर osteichthyes फिश या osteichthyes फिश की बात करो तो उनमें एयर ब्लैडर होता है जिससे वो तैरे चाहे ना तैरे वो किसी भी एक जगह पर रुककर फ्लोट कर सकती है क्योंकि एयर ब्लैडर में वो हवा भर लेती है, बॉडी हल्का कर लेती, तैराने लगती है। नाउ नेक्स्ट इज कि इनके बॉडी में लंग्स लंग्स फिशेज रिस्पायर टू, अच्छा लंग फिशेज का मतलब अभी मैं आपको पढ़ाने भी वाली हूँ कि लंग फिशेज का मतलब कोई ये नहीं समझेगा कि इन मछलियों के पास फेफड़े आ गए, क्योंकि फेफड़ा जो ट्रू फेफड़ा एक्चुअली वो रेप्टाइल से ही शुरू होगा। हम लोग एम्फीबियंस में भी फेफड़ा बोलते हैं but it is not so developed, ठीक है। क्लोएका इज एब्सेंट, ठीक है, इनके में क्लोएका नहीं होता। अब मेरे लाल, मेरे बच्चों, क्लोएका मेरे को बताने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। अब आप जो भी बच्चा नया जुड़ा है मैं सिर्फ उसके लिए बता रही हूँ, जो बच्चा पुराना है वो कान बंद कर ले अपने, ठीक है। तो क्लोएका क्या है? It is the common opening of excretory system, digestive system and the reproductive system, ठीक है। इनकी बॉडी में क्लोएका नहीं है, ठीक है, पर अगर किसी की बॉडी में ऑस्टिक कॉन्ड्रिक्थाइस फिशेज में क्लोएका है तो इनके में जो ओपनिंग है वो कैसी होगी? सबकी ओपनिंग एक जगह पर होगी। They don't have separate opening for the reproductive system, they don't have separate opening for the excretory system and they don't have opening separate opening for the circulatory system. They have common opening जिसमें तीनों सिस्टम आकर खुल जाते हैं, ठीक है। तो इनके में वो नहीं होता क्योंकि इनका बॉडी डेवलप्ड है थोड़ा सा, तो इनके उसकी जगह पर इनके पास they have separate anus, okay, and they have separate genital duct for the sperm को निकालने के लिए एंड ओवा को निकालने के लिए। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, स्पर्म मेल निकाल देता है पानी में और फीमेल अपना ओवा। ये ओवीपेरस, ओवोविविपेरस और विविपेरस हो सकते हैं। विविपेरस मतलब बच्चा देंगे, ओवोपेरस मतलब कि रहेगा अंडा पर बच्चा पेट में डेवलप होगा और फिर वो बाहर निकलेगा, और ओवोपेरस मतलब अंडा देंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया था, ये osteichthyes फिशेस बताई थी, ये देखिए कूद रही है लंगफिश, स्केल्स ये पढ़ा था अपन ने, एग्जाम्पल्स पढ़े थे। एग्जाम्पल में कौन कौन सा पढ़ा था भैया? हमने पढ़ा था एग्जाम्पल में प्यारे बच्चों लेबिया, क्लेरियस, ठीक है, कटला, चना, प्लोफियस, हिप्पोकैम्पस, प्रेग्नेंट मेल, ठीक है। तो ये एकमात्र इस धरती में ऐसा जानवर है जिसका लड़का आदमी प्रेग्नेंट हो जाता है, ठीक है, प्रेग्नेंट नहीं हो जाता actually they have brood pouch जिसके अंदर वो अपने अंडों को डेवलप करता है, ठीक है, रक्षा करता है, सुरक्षा करता है। तो ये एक ऐसा hippocampus is the pregnant male, okay. Betta fighting fish is aquarium fish भी है, Petrophilum and Exocoetus fresh water fish and it is a flying fish, ठीक है।
एंगुइला ये मूवमेंट शो करती है, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। इकाइनस रिमोरा ये शार्क के ऊपर चिपक कर खाती है, कैमेंसलिज्म शो करती है। मिस्टिस सिरानिया एंड गम्बूशिया जो कि लार्विवोरस फिश मलेरिया का लार्वा खाती है। नाउ आज की ये तो बस रिवीजन हो गया है अपना, ठीक है, इसमें किसी को कोई टेंशन तो होनी नहीं चाहिए। आज अपने को पढ़ना क्या है, जो कि हम लोगों का हमेशा उद्देश्य रहता है, ये हमारा लक्ष्य है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक मानेंगे नहीं, ठीक है। तो आज अपने को पढ़ना है NCERT बूटी। तो लेट्स गेट स्टार्टेड, बिना देर किए हाईलाइटर सिलेक्ट कर लूं मैं। आज मेरा बोर्ड ठीक हो गया, बढ़िया काम कर रहा है, कोई टेंशन नहीं है इसको। चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले Osteichthyes क्लास के बारे में पढ़ रहे हैं, पेज नंबर 56 NCERT में देख सकते हैं आप। It includes both marine and fresh water fishes, ठीक है। तो जो भी बोनी फिशेस रहती है मेरे प्यारे बच्चों, वो आपके फ्रेश वाटर में भी रह सकती है, मेराइन वाटर में भी रहती है, कोई टेंशन नहीं है। पर बहुत सारी जो इसकी ये ग्रुप जो है ना, वो बहुत सारी फिशेस इनके टाइप्स फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, पर मेराइन वाटर भी हो सकते हैं। इनकी जो इनकी बोनी एंडोस्केलेटन होता है, ठीक है, क्योंकि Osteichthyes इसका नाम में ही काम छुपा है और काम बहुत बेहतरीन है। ऑस्टी का मतलब होता है बच्चों ऑस्टियोसाइट, ठीक है। ऑस्टी का मतलब क्या होता है? ऑस्टियोसाइट। तो आपकी बोन को बनाने वाली सेल कौन सी है? ऑस्टियोसाइट। तो ये मछली कौन सी हो गई? Osteichthyes, ठीक है। Osteocytes make the bone and bone make the fish, the fish called as osteichthyes, ठीक है। Their body is streamlined, ठीक है, ओके। इनकी बॉडी जो होती है स्ट्रीमलाइंड बॉडी होती है। आपको मैंने पहले ही बताया था कि इनको रेजिस्टेंट काटना, रेजिस्टेंस को काटना होता है, क्योंकि पानी के अंदर रह रही हैं। अब आपको पानी के अंदर जो है तैरने में कितनी मुश्किल होती है, अगर आप अंदर पानी के घुस के तैरें तो आपको बहुत मुश्किल होती है, क्योंकि वाटर एक रेजिस्टेंस पैदा करता है, ठीक है, एक प्रतिरोध पैदा करता है। जबकि इन मछलियों की बॉडी कैसी स्ट्रीमलाइन, जैसे कि एरोप्लेन की बॉडी होती है, जैसे एरोप्लेन हवा को चीरता हुआ चला जाता है, वैसे ये पानी का जो डेंसिटी है, जो रेजिस्टेंस है, उसको भी चीरते हुए चले जाते हैं। अगर तुम्हारे जैसा मुंह होता तो तुम कभी नहीं चीर पाते, तो मुंह ऐसा होना चाहिए, ठीक है। So they have streamline body body for the balancing and swimming. Mouth is terminal, इनका चोच जैसा माउथ होता है, चाहे ये देख लीजिए हॉर्स फिश का माउथ देख लीजिए, चाहे कटला फिश का माउथ देख लीजिए, माउथ आपको टर्मिनल एकदम चोच टाइप का दिखाई देगा, ठीक है। They have four pairs of gills, ये मैंने पहले ही आपको बता दिया था, which is covered by the operculum, जो कि गिल का कवर होता है, जबकि कार्टिलेजिनस फिशेस में ये नहीं पाया जाता, ठीक है। तो अगली बार मछली खाने के शौकीन हो मेरे लल्ला, तो बात ऐसी कि कवर दिख रहा है ना तो हड्डी वाली होगी, और कवर नहीं दिख रहा तो हड्डी वाली नहीं होगी, ठीक है।
ना अगली अगली बात, skin is covered with the cycloid, skin is covered with the cycloid ctenoid scale. ये मैंने आपको बता दिया था, बर्फी टाइप का, काजू कतली टाइप का स्केल रहता है, ठीक है। और साइक्लॉइड गोल के अंदर, गोल के अंदर, गोल के अंदर, गोल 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 स्केल्स रहते हैं। एयर ब्लैडर जो है इनके कुछ ग्रुप्स में प्रेजेंट होता है जो कि बियॉन्सी रेगुलेट करता है, ये मैंने आपको पहले ही बताया। हवा भरकर ये अपने आप को बिल्कुल हीरोइन समझने लगती हैं, जैसे कि कोई लड़की बहुत ज्यादा तैयार हो जाए, सज जाए तो फूल जाती है खुशी से, और फिर वो किसी की नहीं सुनती, आगे आगे जो है फूली हुई घूमती है, वैसे इनके साथ भी है। ये एयर ब्लैडर में हवा भर के इतनी फूल जाती हैं कि ये फ्लोट करने लगती हैं, ठीक है। हार्ट इज टू चैम्बर्ड, इनके पास, दोनों मछलियों के पास हार्ट दो चैम्बर ही होता है। किसी भी मछली के पास दो चैम्बर हार्ट है, अगर तुम खुद एक मछली हो तो तुम्हारे पास भी होना चाहिए, ठीक है। One is auricle and second is ventricle. Now they are cold blooded animal, ठीक है। तो ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं। अच्छा, हमेशा ये याद रखिए कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल जो होते हैं ना, आपको क्या लगता है कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल जो है बहुत अच्छे होते हैं, होम्योथर्मिक हमसे ज्यादा अच्छे होते हैं? मतलब बहुत सारे लोगों के मैंने ये सवाल सुने, जब भी मैं पढ़ाती हूँ तो लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि मैडम अगर कोई ये बॉडी टेम्परेचर चेंज कर लेता है तो ये तो अच्छी बात है ना, कि बाहर गर्मी है तो ठंडी कर लो, ठंडी है तो गर्मी कर लो। नो, ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जब हम कोल्ड ब्लड से वार्म ब्लड में कन्वर्ट हुए तो हमने बहुत सारी डेवलपमेंट, बहुत सारी एनर्जी वेस्ट की अपने बॉडी को यूनिफॉर्मिटी देने के लिए। अब बात यह है कि अगर बाहर कुछ भी होता रहे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर बहुत ठंडी है तो स्वेटर पहन लीजिए, बहुत बारिश है तो छाता ओढ़ लीजिए, और बहुत गर्मी है तो कूलर चला लीजिए, एसी चला लीजिए, ठीक। पर बॉडी अगर नॉर्मल है तो कुछ मत करिए, ठीक है। इसका मतलब आपकी बॉडी एक आइडियल कंडीशन में ही रहेगी। इनकी बॉडी आइडियल कंडीशन में नहीं रहती, इसीलिए ये मर भी जाते हैं। मान लो कि अगर ये उतने तेजी, जितने तेजी से एनवायरनमेंट बदल रहा है, अगर ये अपने बॉडी का टेम्परेचर उतने तेजी से ना चेंज कर पाए तो मर नहीं जाएंगे क्या? और ऐसा होता भी तो है, अंटार्कटिका वगैरह में बर्फ के नीचे मछलियां जो है जीवित रहती, पर क्या हर मछली जीवित रहती? नहीं। जो चेंज कर लेती है टेम्परेचर, गर्म कर लेती है अपने आप को, वो जीवित रहती है, और जो नहीं कर पाती वो मर जाती है। इट इज द डिसएडवांटेज, ठीक। तो इसका कोई बहुत बेहतरीन एडवांटेज नहीं। तुम्हारे साथ क्या है कि भैया अंटार्कटिका जाना है तो पंद्रह पंद्रह किलो के कपड़े ले जाओ, तो तुम्हें पता है ना, इनको नहीं पता रहता, ठीक है। सेक्सेस आर सेपरेट, इनके में मेल और फीमेल आपको सेपरेट दिखाई देंगे। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, ठीक। स्पर्म पानी में निकाल दो, ओवा पानी में निकाल दो, फर्टिलाइज हो जाओ, उसके बाद जाइगोट बना के डेवलप हो जाए। They are mostly oviparous and development is direct, ठीक है, ओके। डेवलपमेंट डायरेक्ट मोस्टली मतलब कि वो भी हो सकते हैं, ठीक है, विविपेरस, ओवोविविपेरस। डेवलपमेंट डायरेक्ट है, कोई लार्वल स्टेज नहीं है। नाउ नेक्स्ट थिंग, अब हम लोग अलग अलग कैटेगरीज के फिशेस के बारे में बात कर रहे हैं, कौन फ्रेश वाटर है, कौन मराइन वाटर है, कौन कैसी है, ठीक है। सबसे पहले हम मेराइन बोनी फिश के बारे में बात कर रहे हैं जो कि है एक्सोसिटस। ये मैंने आपको पहले भी बताया था जब मैं, मैंने पढ़ाया था। इन्हें हम फ्लाइंग फिशेस कहते हैं। फ्लाइंग का मतलब ये नहीं है कि आकाश में उड़ने लगती है, एयर ब्लैडर है तो सिर्फ वो से बाहर निकलती हैं और चू से अंदर घुस जाती हैं। हिपोकैम्पस सी हॉर्स, इसे प्रेग्नेंट मेल कहते हैं। फ्रेश वाटर कौन कौन सी है? लेबियो, लोग जो है इंडिया में इसे बहुत खाते हैं, लेबियो, कटला, क्लैरियस, मागुर कहते हैं। एक्वेरियम जो है, एक्वेरियम फिशेस कौन सी हैं? बेटा, ठीक है। एक्वेरियम की कौन सी फिश है भैया? Betta. Betta is a fighting fish and next is the Petrophilum which is the angel fish, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स हैं, NCERT के एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ना नहीं है। NCERT अपने आप में ही पूरी कहानी है भाई साहब, पूरी कहानी। NCERT नहीं आती तो कुछ नहीं आता, ठीक है। So this is the structure of the hippocampus pregnant male, देखो वैसा दिख भी रहा है। And this is the katla, जो कि रेगुलरली लोग इसको खाने में इस्तेमाल करते हैं और जो लोग खाते होंगे वो इस मछली को देखे होंगे और जानते होंगे, ठीक है। चलो नाउ तो NCERT बूटी कंप्लीट हो गई, पर मैं इसमें आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ, more to know. It's not very exclusive thing but you should know, ठीक है। क्लास डिप्नोई ग्रुप, ठीक है, मछलियों में एक ग्रुप है which is called as Dipnoi group. Actually in fishes को हम एम्फीबियन फिश कह सकते हैं, या एम्फीबियन फिश मत कहो, इनको आप अंकल ऑफ एम्फीबिया कह दो। इन्हें हम कायदे से लंग फिशेस कहते हैं प्यारे बच्चों। क्या कहते हैं इसको हम लोग? Lung fishes. Why it is called as lung fishes? क्योंकि ग्रुप डिप्नोई में हर मछली के पास जो है हवा वाला ब्लैडर होता है, तो वो पानी से बाहर आके भी कुछ समय तक रह सकती है। Look at this, don't you think so कि यहाँ पे तुम्हें कोई पानी एग्जैक्टली बहुत सारा पानी दिख रहा है क्या? नहीं, ठीक है। It is the example of Protopterus, ठीक है, इसका एग्जाम्पल है। तो इन्हें आप अंकल ऑफ एम्फीबिया कहते हैं क्योंकि इसके जस्ट बाद से एम्फीबिया आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। So they are known as amphibia, uncle of amphibia. अच्छा, इनके में और एम्फीबिया का कैरेक्टर क्या है? They have three chambered heart, ठीक है। They have what? They have three chambered heart. Please always remember this कि इनके पास होता है थ्री चैम्बर्ड हार्ट, ओके। तो इसलिए इनको हम अंकल ऑफ एम्फीबिया कहते हैं, ठीक है। तो इसमें एक्चुअली दोनों के कैरेक्टर होते हैं, मछली के भी कैरेक्टर होते हैं और एम्फीबियंस के भी कैरेक्टर होते हैं, ठीक है। तो इस ग्रुप के अंदर आपको, अ, जो है तो एयर ब्लैडर जो है रेस्पिरेशन में हेल्प करेगा। ओके, नाउ नेक्स्ट थिंग, हम लोगों ने एयर ब्लैडर स्विम ब्लैडर जो है, स्विम ब्लैडर मछलियों में पढ़ा, दे हैव एयर ब्लैडर जो कि हवा भरकर इनको लैंड में आने में मदद करता है। किसमें मदद करता है? लैंड में आने में मदद करता है। और जब भी मछली लैंड में आ ग-, आने वाली है या आ गई है, इसका मतलब ये कि फिशेस जो हैं वो डेवलप हो गई हैं और वो एम्फीबियन में कन्वर्ट होने लगी हैं। इसका जो है क्लास डिप्नोई या लंग फिशेस का सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है प्रोटोप्टेरस, ठीक है।
वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन जो है मे बी आपसे NEET में पूछा जा सकता है, ठीक है, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये एक लिविंग फॉसिल फिश है। इस ग्रुप के बहुत सारे मेंबर एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, मतलब अब नहीं मिलते, पर आज भी आपको प्रोटोप्टेरस दिखाई देता है और वो ऐसा ही दिखाई देता है। They are the first group of animal जो पानी से लैंड में रहने आए और वर्टिब्रेट थे, ठीक है। So this is all about the exclusive Dipnoi group, ठीक, एंड NCERT बूटी and some revision of the last class. I hope you learn and enjoyed the video. I hope कि आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हुई होगी, ठीक है। अरे भैया रिवीजन था। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ने वाले हैं एक नया फ्रेश टॉपिक जो कि है एम्फीबिया। मैंने कोई सरप्राइज नहीं रखा है, ठीक है, क्योंकि पता है कि मछली पढ़ी तो अब एम्फीबिया ही पढ़ेंगे, क्योंकि मैंने क्लास डिप्नोई आपको ग्रुप डिप्नोई पढ़ा दिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं कुछ मेंढक, प्यारे ब्यूटीफुल मेंढक्स के साथ। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और तब तक घर पे रहिए, वीडियो जरूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इनसे आता है। So see you in the next class, thank you so much.